हेलो एवर्ईवन तो जैसे की हमारे गर्मीओं में हमारे अंडराम से बहुत समयल आती है देन बहुत सारे ब्लाकेट्स होते है तो हम करज बनाने जाने ही होम रेमेडी यह मैंने ले लिया है फिटकरी और यह मैंने लिया है गुलाब जल और यह है अब ग्लीसिर इण चीज़ों अक्यादन क्याने जान सब्रेश भरेश करें जा लिए फिटकरी। बालई पाईट्री देने क箇ं अनॉ। ग्लीसिरिन अनुदूनी 48 लादने कमा सब्स्राइब भरेश na mm g 這個 Behavior मैं इसमें पाउडर मिक्स करें तो यह देखें फिटकरी پिस चुकी है और अब हम इसे एक बॉइल में निकाल लेंगे तो यह देखें हमने इसको एक कटोरी में निकाल लिया है यह कितना बारिक हो चुका है आप इससे भी ज्यादा बारिक कर सकते हैं मैंने लिया गिलिसरीन तो मैंने दो चमच पूरे भर भर के गिलिसरीन ले लिये हैं तो ये देखिए मैंने पूरा गिलिसरीन इसमें डाल दिया है देन ये बहुत छोटी बॉटल थी तो मैंने इसको पूरा ही डाल दिया है बिकाज मेरा जो मतलब फिट करी था वो भी जादा एक सीर्म के हिसाब से बनाना है तो इंचे मैंने भूलाब जल इसमें डाला है आप स्पून मैं स्पून के दाल सकते हैं इसको एकदम पतला बनाना इसमें के पता कर सके प्थot चीज अर्षी आ रही थी मैंने खुद इसको यूस किये और इसे आप कॉटन के थिरू भी लगा सकते हैं इसे आप इस सिशी में भी भर सकते हैं रोलाउन के डबे में तो यह काफी एफेक्टिव प्रोडेक्ट है मैं खुद इसको यूज़ कर रही हूं यह ब्लैकेट से मूफ करता है आपके अंडराम से जो स्मेल आती है बदबू आती है वो भी खतम कर देता है और यह बहुत जादा बहुत जादा है हमारे अंडराम के लिए तो अगर आपको ब्लैकेट से तो यह 15 दिन आप यूज़ करिए आपको इसका रिजल्ट 15 दिन में ही पता चल जाएगा जिसे कि मैं इस बॉटल में भी इसको भर देती हूं तो यह देखिए थोड़ा सा गिर सकते हैं या फिर आप से स्प्रे बॉटल में भर सकते हैं तो आप जैसे तो गाइस यह बहुत यूसफूल है थैंक यू फॉर वाचिंग मैं वीडियो